Hello friend, welcome to my channel. New pattern में neck design बनाने के लिए हमने 14 इंच लंबा बकरम लिया है। बकरम की चौड़ाई 9 इंच है। बीच में से बकरम को फोल्ड करके तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे, फिर पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से दोनों टिक को लाइन अप कर लेंगे। अब ये देखिए, यहाँ कोने की साइड में हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करना है। फिर यहाँ पर एक इंच दो पॉइंट की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे और आठ इंच की लंबाई पे यहाँ पर टिक लगाएँगे। इन दोनों टिक को हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। इस लाइन के थोड़ी सी बगल में एक और लाइन को यहाँ पर लाइन अप करना है। फिर ये देखिए, यहाँ पर हमें एक इंच की लंबाई पे टिक लगाकर तिरछी में ऐसे लाइन अप करना है। अब हम यहाँ पर एक एक इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाएँगे और इस टिक को लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन को ड्रॉ करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, हमें ऐसे डिज़ाइन की कटिंग करनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। डिज़ाइन को हमें इस तरीके की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। अब यहाँ कोने की साइड से हल्का सा कपड़े को दोनों साइड से ऐसे कट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हम सूट का कपड़ा लेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में यहाँ से हम सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को ऐसे घुमाते रहें जिससे आपका सिलाई भी परफेक्ट होगा और डिज़ाइन में फिनिशिंग भी परफेक्ट आएगी। इस तरीके से सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट करेंगे। सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो ये देखिए, यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे।
अगर आप इस डिज़ाइन से रिलेटेड ट्राउज़र या स्लीव्स डिज़ाइन देखना चाहती हैं तो इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। आप वहां से देख सकती हैं कि आप neck design से रिलेटेड स्लीव्स डिज़ाइन कैसे बना सकती हैं। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद यहाँ कोने की साइड से हल्का हल्का कपड़े को ऐसे कट करेंगे, यहाँ पर भी कट कर लेंगे। अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है। डिज़ाइन के नोकीले से पार्ट को प्रॉपर शेप में सीधा करने के लिए हम कोई भी नोकीला सा चीज़ लेंगे। मैंने बड़ी वाली सुई ली है। बड़ी वाली सुई की सहायता से हम डिज़ाइन को ऐसे सीधा कर लेंगे। दोनों डिज़ाइन को सीधा करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को अच्छे से इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। आगे की साइड से डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है, ये देखिए। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई दो इंच है। इस कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए एक लंबी सी चौड़ी पट्टी तैयार कर लेंगे। यहाँ से धागे को कट करके अब हमें चौड़ी पट्टी की लंबाई नापनी है। तो ये देखिए, साढ़े तीन इंच की लंबाई नापकर यहाँ से चौड़ी पट्टी को कट करेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। अब हमें एक लंबा सा बकरम कपड़े पे ऐसे चिपकाना है। बकरम की लंबाई साढ़े सात इंच, चौड़ाई तीन इंच। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर कपड़े के दोनों साइड में सिलाई चला लेंगे। अब हम कपड़े को सीधा करके इसके ऊपर चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे। किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है और सिलाई चला लेनी है। ये बहुत ही इजी तरीका है डिज़ाइन को तैयार करने का। अगर मेरी ये डिज़ाइन आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अब हम कपड़े के दूसरे साइड में भी चौड़ी पट्टी की सेम डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, चौड़ी पट्टी का दोनों साइड में हमने डिज़ाइन बना लिया है। अब हम धागे को कट करेंगे। दोनों साइड की डिज़ाइन को हमें सुई धागा की मदद से बीच में ज्वाइंट कर लेना है। तो ये देखिए, हमने दोनों डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई ढाई इंच है। इस कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके हम एक लंबी सी चौड़ी पट्टी बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने चौड़ी पट्टी बना ली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे।
धागे को कट करने के बाद हम चौड़ी पट्टी को दो भागों में ऐसे कट कर लेंगे। अब हम डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे। चौड़ी पट्टी की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ये देखिए, ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। अब हम धागे को कट करेंगे। चौड़ी पट्टी में हम सेफ्टी पिन को लगाएँगे। ये देखिए, ऐसे लगाकर अब ये वाले डिज़ाइन में ऊपर नीचे करके हमें ऐसे लगाना है। बिल्कुल इसी तरीके से जो हमारा दूसरे साइड का डिज़ाइन है, उसमें भी हम चौड़ी पट्टी लगा लेंगे। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमने चौड़ी पट्टी की डिज़ाइन को लगा लिया है। अब हम यहाँ से सेफ्टी पिन को निकाल लेंगे और एक कपड़ा लेंगे। कपड़े की कोने की साइड में चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेंगे। अब हम कपड़े को सीधा करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। दूसरे वाले चौड़ी पट्टी में भी हमें कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेनी है। तो ये देखिए, हमारी ये डिज़ाइन कंप्लीट हुई। अब हम इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए, डिज़ाइन को अच्छे से परफेक्ट शेप में आपको ऐसे बैठा लेना है। फिर यहाँ से डिज़ाइन के ऊपर हम सिलाई चलाएँगे। सिलाई चलाते समय डिज़ाइन को और सूट के कपड़े को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। तो ये देखिए, हमने दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन के बीच में हमें बटन लगाना है। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करके धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सुई धागा की मदद से हमने डिज़ाइन में यहाँ बटन और मोती लगा ली है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा ये डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो गया है। जब आप इसे फिटिंग साइज़ देकर पहनेंगी तो ये देखिए हमारे डिज़ाइन का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही सिंपल और प्यारा सा डिज़ाइन है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.